नेक्स चाप्टर continuity and differentiability है इस चाप्टर में हम इन सभी topics इस स्टडी करेंगे तो चलिए first topic continuity से start करते हैं इस topic में हम इन सभी points को हम cover करेंगे तो चलिए first point of recall of limit से start करते हैं कक्षा 11 में limit के बारे में आप सभी ने सीखा था कि limit क्या होती है उसे किस प्रकार represent करते हैं Algebra of Limits, क्या होता है तथा Trignometric Functions की Limit सीखी है तो चलिए हम इस concept के पर-based एक question solve करते हैं इस question में Limit find करनी है तो मैं चाहूँगा कि आप यहाँ पर वीडियो को 3 minutes के लिए pause करें और इस question को एक बार खुद से solve करने की कोशिश करें फिर हम इसे discuss करेंगे I hope आप सभी ने यह question solve कर लिया होगा तो चलिए अब हम इसे discuss कर लेते हैं First question में हमें दिया गया है Limit x टेंज टू 1 x माइनस 1 अपॉन x स्कूर माइनस x जब हम x उगल टू 1 पुट करते हैं तो हमें 0 बाइ 0 का फॉर्म मिलता है Factorization करने पर हमें यह प्राप्त होगा Common factor x माइनस 1 को कैंसल करने पर हमें मिलेगा Limit x टेंज टू 1 1 अपॉन x जब limit apply करेंगे तो हमें 1 मिलेगा Second case में हमें दिया गया है Limit x टेंज टू 0 Sine 4x अपॉन 2x जब हम x is equal to 0 पुट करते हैं तो हमें 0 बाइ 0 का फॉर्म मिलता है तो simplification द्वारा Trignometric limits पे convert करने पर में मिलता है Limit x टेंज टू 0 Sine 4x अपॉन 4x इंटू 2 अब limit apply करने पर We get 1 इंटू 2 जो की 2 के equal है I hope आप सभी को यह समझ में आ गया होगा